तो गाईज आज की तारीख से जितने भी most important current affairs बनेंगे उन सबी current affairs को हम यहाँ पर detail से discuss करेंगे यह वीडियो UPSC और State PSC के point of view से बहुत जादा important हो जाता है तो चलो शुबारम करते हैं बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस lecture का PDF चाहिए तो क्या करना है यहाँ से आप लोग daily basis पर इस lecture के PDF को डाउनलोड कर सकते हो साथी साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में personally connect करना चाहते हो तो क्या करना है इंस्टाग्राम पे जाना, search box में टाइप करना दीपज यादव education आपको मेरा profile मिलेगा वहाँ पर already 10,000 से जादा लोग जुड़ जो के हैं आप भी मेरे साथ में जुड़ कर जो अपनी queries हैं वो पूछ सकते हो स्टार्ट करेंगे session को लेकिन session को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता दूँ वैसे इस वीडियो के अंदर मैं ज़्याद तर फोकस करूँगा Indian Express के उपर Indian Express के जो भी relevant articles होंगे आज के साथी साथ में editorials हाँ बिल्कुल जो important editorials होंगे उनको भी मैं यहीं पर cover कर दूँगा बहुती ज़्यादा interesting way में और आपको proper notes भी मिलेंगे background information भी मिलेगी मतलब आपका the Hindu newspaper तो morning में cover होई रहा है शाम को Indian Express पूरी तरह से cover हो रहा है मतलब no time waste केवल और केवल important content ही आपको इस पूरे वीडियो के अंदर मिलने वाला है जो की exam से related है साथी साथ में वीडियो का अंत बिल्कुल मिसमत करना त्योंकि वीडियो के अंत में prelims rapid fire की series चलती है और वीडियो के last में आपको prelims के लिए practice करवाई जाएगी कुछ questions बताए जाएंगे और वो जो questions है वो directly आप कह सकते हो कि आपके examination में पूछी भी जा सकते हैं ठीक है तो यह जो editorial हैं डिन एक्सप्रेस के अंदर यह किस चीज के बारे में बात करता है रश्या और इंडिया के relationship के बारे में तो यह topic बहुत important है आज के समय में लगातार news में बना हुआ है तो अभी मैं आपको एक ऐसा पूरा content ready करवा दूँगा कि रश्या और इंडिया के relationship के ओपर mains में कोई भी सवाल आएगा या इन से संबंदित prelims में कोई सवाल आएगा तो आप उसको बहुत अराम से tackle कर पाऊ और यह topic बहुत important हो चुका है सवाल बनने के पूरे पूरे chances है 100% chances है तो इस editorial को लिखा है शुबाजीत रॉय सापके थूरू यह रही इनकी picture यह बात करते हैं रश्या इंडिया के relationship के बारे में अब देखो यह article क्यों लिखा गया यह article इस लिखा गया क्योंकि recently भारत के प् पर कुछ बाते साजा करी हैं तो हमारे Prime Minister PM Modi ने Russia के President Vladimir Putin से बोला कि देखो बैठ कर जो बातचीत है ना अगर बैठ कर बातचीत की जाए तो वो ज़्यादा better option है और बैठ कर बातचीत से कई ना कई एक हल निकल सकता है ठीक है तो यह बात हमारे PM ने Vladimir Putin से बोली है इसी चक्कर में हम लोग आज discuss करेंगे और मौका भी मिला है कि इंडिया और साथी साथ में Russia के relationship कहां पर stand करते हैं और आगे यहाँ पर हम लोग क्या क्या चीज़े future में करने वाले हैं तो न्यूज में क्या है समझ में आ गया अब बात यह करते हैं कि देखो February से क्योंकि आपको बता यूकरीन का जो वार है ना ये February में इस स्टार्ट हुआ था इस साल तो February से अभी तक लगबग पांचवी बार फोन पर बातचीत हो चुकी है इन दोनों ही लीडर्स के बीच में हमारे PM होदिय ने साथी साथ में व्लादिर मुपुतिन ने फोन पर लगबग February से अभी तक प प्रिटिकल रिलेशन काँ पर स्टैंड करते हैं इसको समझेंगे देखो ऑक्टूबर 2000 के अंदर साल 2000 के अंदर ऑक्टूबर के महीने में एक पार्टनर्शिप साइन करी गई थी Declaration on the India-Russia strategic partnership जब से इसको साइन किया है न तब सही इंडिया-Russia के जो relationship है वो बहुत ज़ादा मजबूत होते हुए नजर आएं एक नई तरीके से आगे बढ़ते हुए नजर आएं फिर उसके 10 साल बाद यानि की साल 2010 में एक again एक strategic partnership को फिर से क्या कर दिया हमने और मजबूत कर दिया अब हमने इस partnership को एक special strategic partnership के अंदर convert कर दिया फिर आप देखोगे इतनी ज़ादा मजबूत होगे relationship इन 10 सालों के अंदर की आने वाले कुछ और सालों के अंदर इंडिया ने बहुत सारे जो समान है वो रश्या से purchase किया काफी सरे हाथियार यहाँ पे रश्या से purchase किय फिर साल 2019 में रश्या ने हमारे प्राम मिनिस्टर को एक रश्या का ही एक highest award दिया है रश्या का highest award है order of state Andrew the apostle करके तो यह वाला award हमारे PM Modi को recently दिया गया है रश्या की साइट से यह रश्या का ही अपना खुद का एक highest और एक सबसे पुराना award है जो की recently PM Modi को दिया गया बात क् फिर उसके बाद में आप देखोगे कि इन दोनों ही देशों के बीच में annual summit भी होते हुए नजर आएं काफी बार यहां पर बातचीत की गई है एना अवलदमिर पुतिन ने PM Modi ने काफी सारे अलगलग summit के अदर बहुत सारा discussion भी किया है और यह हर साल ऐसे discussion चलता हुआ नज इसके basis पर दोनों के relations और जदा मजबूत लगातार हो रहे हैं अब एक और बहुत important point है वो है bilateral trade दोनों देशों के बीच में जो व्यापार है वो कहां पर stand करता है तो writer ने आपर कुछ important facts मेंशन करे हैं जो कि आप directly अपने means में मेंशन कर सकते हो भारत का जो bilateral trade है जो व्याप व्यापार के मामले में इस बार all time जो व्यापार है वो high है कितने रुपए तक का हुआ है इसको हम अगर dollars में देखें तो 18,229.03 million US dollars का व्यापार हुआ है इस साल इस साल April से August के महीने में केवल और केवल इतने महीनों में इतने रुपए तक का व्यापार हुआ इतने dollars का basically व्यापार हुआ यह 2022 देश की बात कर रहा हूँ यानि जिस साल में हम अभी के समय पर चल रहे है अब आप देखो कि जो 18,000 million dollars का जो हमने व्यापार किया था ना इसमें से भारत ने जाधतर import किया है कितना import किया है 17,236.29 million dollars का तो केवल और केवल हमने इंपोर्ट किया है इ तो हम लोगों ने रश्या को export कम किया है रश्या से import बहुत जाधा किया है ठीक है और अगर हम बात करें तो obviously बात है इस 18,000 में से 17,000 million dollars का हम लोगों ने किया हम लोगों ने यहाँ पर इसतना import किया है export हम लोगों ने केवल और केवल 992.73 million dollars का किया है तो trade balance एक negative trade balance है क्यों किया है किस चीज़ का यह अभी मैं आगे बता हूँगा लेकिन उससे पहले एक चीज़ और समझना यह जो मैंने अभी उपर data बताया आपको यह साल 2022 से इसका है इस साल व्यापार एक उंच स्तर पर है लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें तो 1997 से लेकर 2003 तक आप देखोग तो इस व्यापार में इंडिया को ज़्यादा हुआ करता था भारत बहुत कुछ यहां पर export किया करता था रश्या को बट अभी के समय पर भारत काफी सारी चीज़े import कर रहा है ठीक है यह रहा रश्या उपर और यहां पर रश्या की capital Moscow नीच आपको यहां पर इंडिया यह USSR हुआ करता था यानि कि Soviet Union तो जब यह Soviet Union हुआ करता था तब भी हमारे relation Soviet Union से अच्छे हुआ करते थे आप देखोगे 1947 यानि कि in fact हमारा देश अजाद होने से पहले भी यहां पर आप कह सकते हो कि दोनों countries के बीच में relation हुआ करते थे ठीक है Soviet Union और इंडिया के बीच में रिलेशन हुआ करते थे फिर 1971 में आप देखोगे इन्होंने Treaty of Peace and Friendship को साइन किया 1993 1993 वो समय था जब USSR ओलेडी टूट चुका था अब यह Russia के सासद और भी छोटे छोटे देशों के अंदर बढ़ चुका था तो Soviet Union जैसी टूट गया तो उसके बाद में Russia बना और 1993 में आप बताया कि इन दोनों की जो पार्टनर्शिप वो मजबूत हो गई थी फिर 2010 में इन्होंने क्या किया अपनी इसी पार्टनर्शिप को और जदा बड़े लेवल पर लेकर चले गए इस प्रकार से कानी चल रही थी तो अगर जब हम USSR की बात करते हैं तो USSR के बारे में आपको आई थे जिसमें से जो आपको रेड कलर का दिख रहा है ये पूरा का पूरा रशिया है इसके अलावा एस्टोनिया, लात्विया, लिथ्वेनिया, बेलारूस, यूक्रेन, मुल्दोवा, जॉर्जिया, अर्मेनिया, एजरबायजन, कजखस्तान, उस्बैकिस्तान, तुर् मैं क्या डिसकस कर रहा था, रशिया, यूकरेन के, सोरी, रशिया और इंडिया के व्यापार के मामले में, तो 2022 से इसके अंदर इनका व्यापार एक बहुत बड़े लेवल पर चला गया, मैंने आपको समझा दिया, और ये बड़े लेवल पर क्यों चला गया, क्योंकि इस हमने ये देखा कि जैसे ही रशिया यूकरेन का यूद स्टार्ट होता है फेरबरी में, उसके बाद से रशिया के उपर लगातर काफी सारे देशों ने सेंक्शन्स लगा दिये, इनफाक्ट यूरोप्यान यूनियन के जो पूरे कंट्रीज उन्होंने सेंक्शन्स लगाए यूएस ने सेंक्शन्स लगाए, धेर सारे सेंक्शन्स आज के टाइम पर रशिया के उपर लग चुके हैं, तो सब ने बोल दिया कि रशिया से कोई व्यापार नहीं करेगा, रशिया ने क्या क्या, रशिया ने बोला कि हम अपना कच्चा तेल यानि जो क्रूड आयल है व और बहुत जादा सस्ते दाम में कच्छा तेल मगाया और इतना जादा व्यापार कर लिया इस 2022 से इस के अंदर कि इस समय इंडिया का 7th biggest trading partner बन चुका है रशिया और आज से पहले पिछले साल ये 25 नंबर पर आया करता था खासकर कितना जाधा इंपोर्ट रशिया से हम लोगů ने किया है तो आज कि समय पर 7th more पर आने वाला यहाँ पर रश्या देश है जिसके साथ में सबस्यादा हमारा व्यापार है उसके अलावा स्टार्टिंग के 6 देश कौन कौनस है तो सबसे नमबर वन पर है US, then China, then UAE, Saudi Arabia, Iraq, Indonesia, ये तो हो गए टेटल छे कंट्री जिसके साथ में सबसदा व्यापार है, उसके अलावा साथ में नमबर पर आ जाता है Russia, बात क्लियर हो गई, अब मैंने आपको बताया कि जो व्यापार बढ़ा है, इसके पीछे का reason क्या है, reason वही ह कि लगातार वार हुआ, उसके बाद यहाँ पर रश्याई पर सेंक्शन लगे, रश्याई डिसकाउंटेड वे में, जो अपना सामान है वो बेच्चा, हम लोगों ने हैं पर लगातार परचिस किया, फिर एक और चीज निकल कर आती है, हमने आखिर का रश्या से खरीदा कि 91% इंपोर्ट हमने केवल इन ही दोनों चीज़ों का किया है इस साल, तो सबसे जादा व्यापार इन ही दो चीज़ों का हुआ है, यही चीज़ें हम लोगों ने सब जादा परचिस करी हैं रश्या से, क्लियर हो गई बात, अब आप देखोगे, यह तो मैंने व्यापार के बारे में समझा दिया, उसके बाद इन दोनों देशों का अलगला ग्रुप्स के अंदर भी बहुत ज़ादा इंगेजमेंट देखने को मिलेगा, रश्या और युक्रियन दोनों ही आज के समय पर SEO के मेंबर हैं, शांगाई कोपरेशन और्गनाजिशन के, ब्रिक्स के मेंबर हैं, G20 के मेंबर हैं, तो इतने सारे इंपोर्टेंट ग्रुप्स हैं, इन सभी ग्रुप्स के यहाँ पर दोनों ही कंट्रीज मेंबर देखने को मिलती हैं, एवन इंडिया यहाँ पर पार्टिसिपेट कर चुका है, इस्टन एकोनोमिक फोरम के अंदर में, जो की र रश्या जापान ने मिलकर जैनवरी 2021 में भी एक मीटिंग रखी थी, तो जितने भी इंपोर्टेंट ग्रुप्स हैं, वहाँ पर दोनों कंट्रीज अपने एक दूसरे के पार्टिसिपेशन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी करती हैं, बात क्लियर हो गई, अब बात करते इंदोनों दोशे के डिफेंस कोपरेशन के बारे में, यानि डिफेंस का मामला के से चलना, यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट पॉइंट के उपर थोड़ा ज़्यादा जोड़ देना, देखो आज के समय में, इंडिया के पास में जितने भी हतियार हैं, जो हमारी इं लोग को बहुत सारी चीज़े बेची हैं, आप देखोगे, जो डिफेंस कोपरेशन ए रिष्या के साथ में, वो बहुत लंबे समय से हमारे देखने को मिलते हैं, इन फैक जो ब्रहमूज मिसाइल है, आपको बताओगा एक बहुत इंपोरेंट मिसाइल है, इस ब्रहमूज म मैं आपको कुछ पिचर दिखाता हूँ, इंडिया ने S-400 का, जो ये डील है, रश्या के साथ में किया है, S-400 सिस्टम किया है, ये वाला जो पिचर आपको दिख रहा है ना, ये S-400 सिस्टम का है, ये क्या करेगा, इसको हम लोग अपने बॉर्डर पर तेनात कर देंगे, क जो ये डिफेंस सिस्टम में इसको तेनात करेंगे, ये क्या करेगा, ये उड़ती भी मिसाइल को हवा में ही मार गिराएगा, ठीक है, अगर ये मिसाइल आ रहे होगी, अगर मालोग पाकिस्टन कोई मिसाइल दाखता है, चायना कोई मिसाइल दाखता है, तो ये अगर हमार और भी अग्रिमेंट्स कर रखे हैं आज के समय में इंडिया के पास में हमारी आर्मी के पास में जितने भी बैटल टैंक है न उसमें 90% बैटल टैंक रश्यन ओरिजिन है रश्या के सपोर्ट से हम लोग लेकर आएं रश्या के सपोर्ट से हम बनी है उसके आद में चाये वो डिस्ट्रॉयर हो गया काशन क्लास खा ये रश्या के सपोर्ट से मिला है फिर उसके आद में फाइटर जट की बात करें तो SU-30 के बारे में आपको बता होगा MIG-21 के बारे में बता होगा ये सब यहाँ पर फिर कुछ हतियार जो रश्या बना कर इंडिया को देगा जैसे यहाँ पर अकूला क्लास का न्यूकलर पार अटाइक सम्मरीन हो गया कम ओफ के डबल टू सिक्स यूटी लीटी हेलिकॉप्टर्स हो गए SU-30 MKI एरक्राफ्ट हो गया इसके बाद में यहाँ पर क्रिवक क्लास फ्रीगेट्स हो गए तो यह कुछ और वैपन से जिसको लेकर अभी काम चल रहा है दोनों देश मिलकर यहाँ पर आप कैसकतो हो इसको और डेवलप करने के उपर लगातर जारी अपना जो काम है वो लगातर कर रहे है क्लीर होगी बात अब दोनों देशों के न्यूकलार और स्पेस कोपरेशन के बारे में डिसकेशन करेंगे देखो जो रश्या है न वो अभी हाँ पर क्या कर रहा है इंडिया के अंदर में जो कुदान कुलम नुखिलर पार प्लांट है न इसको यहाँ पर डवलप कर रहा है कुदान कुलम नुखिलर पार प्लांट भारत में बनाया जा रहा है नीचे कमेंट सेक्षन बताना तो इसका जो development है इसमें रश्या का involvement देखने को मिलेगा और आप देखोगे यह बिसिकली हाँ पर जो power plant है यह काफी हद तक important है यह power plant क्या करेगा यह इंडिया को धेर सारी बिजली पैदा कर देगा ठीक है वैसे मैं आपको बता दूँ चलो मैं आपको बताई देता हूँ तामिलाडू के अंदर आपको यह plant देखने को मिलता है तो अभी हाँ पर क्या किया है हमारे जो कुदान कुलम nuclear power plant है इसके लिए कुछ fuel को उफर किया है अभी 21 दिसंबर की news है तो जो fuel है यानि कि जो यह nuclear power plant है इसमें जो fuel का इस्तमाल करते है वो fuel हमें रश्या देगा और यह थोड़ा सा high quality का fuel होगा यह क्योंकि होता क्या है कि हम ल रश्या यह वोला fuel जो है वो रश्या हम लोग को देने वाला है ठीक है बात क्लियर हो गई उसके आद में इस प्रकार से भीर सारे nuclear reactors आपको इंडिया में देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर राजिस्थान में उतर प्रदेश में महराष्टरा में करनाटका में तामिल नाड जाता है चाइना है रश्या है साउध कोरिया है इंडिया है कैनेडा यूके यूक्रेन और जैपान जैसे देश आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे विकिपीडिया की साइट क्या बोलती है जो लेटेस्ट डेटा है वो यहाँ पर बोलता है कि नेवंबर 2020 तक भी अगर ह इंडिया और रश्या की रिलेशनशिप ध्यान रखना आपको एक्जामनेशन में हेल्प करेगा और डारेक्ली मेंस के अंदर आप इन चीजों का इस्तमाल कर सकते हो मतलब एक पूरा तरह से बना बनाया कॉंटेंट आपको मिल चुका है बस काली एक्जाम में कोई क्वेश परोड़ सकते हो है और अच्छा लागता है जब सपोर्ट मलता रहता है और वीडियो भी आगे यहाँ पर बढ़ता रहता है next important article होने वाला है वेटनेटर राइस फेस्टिवब लेकर तो आगे इंडिन एक्सप्रेस का अटिकल है वेटन्टर राइस फेस्टिवल के बारे म हम लोग चर्चा करेंगे, यह जो festival है, यह जो तयोहार है, यह हम लोग को कुछ ऐसी चावल की वराइटीज को बारे में बताता है, जो की बहुत ज़दा बहतरीन है, ऐसी चावल की वराइटी, जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, चाहे कैसा भी और experiment करते वे इन्होंने basically focus किया कि जो पुराने जमाने में केरला के अंदर चावल को उगाया जाता है, ठीक है ना, उसी चावल का उन्होंने promote करने की कोशिश करी है, इन्होंने बोला कि जो चावल है ना, ये बहुत पुराने जमाने के चावल ये company ये जो organization से वो basically उगा रही है, कहाँ पर, वाइने district के अंदर केरला के जो वाइने district है ना, यहाँ पर उगाया जा रहा है, तो ये जो festival आता है, इस festival के दौरान, इस festival का मकसद ये होता है कि हम लोगों के अंदर जागरुकता है फिला सकें, केरला के कुछ पुराने जमाने के फसलों के बारे में, ठीक ह लगातार गर्मी का बढ़ना और जगर गर्मी जादा हो जाएगी तो इससे क्या होगा जो हमारी फसले हैं वो सईसे उगने ही पाती हैं है ना वो फसलों को डामेज करती हैं लेकिन कुछ चावल की वराइटी हैं जो कि वो गर्मी को भी मात दे सकती हैं उस climate change condition के अंदर भी ब और दूसरे आता है black rice variety थोंडी वराइटी की बात करें तो इस प्रकार से आपको यह थोंडी वराइटी देखने को मलती हैं यह organic rice हैं काले काले करके आपको यहाँ पर यह चावल देखने को मलता हैं इनसका अंदर बहुत सब्सक्राइब न्यूट्रीशन देखने को मलेगा organic यहाँ पर पूरी तरह से farming की जाती है और पूरी तरह से यहाँ पर nutritious भर पूरी चावल नजर आते हैं अब यह जो अलग लग प्रकार की varieties है ना जातर varieties इस प्रकार के चावलों की मिलती है केरेला में करनाटका में आसम, तामिलनाडू, अर्मनाचल प्रदेश, महराष्टा और साधी साथ में West Bengal के अंदर में, इन सबी राज्यों में कौन सी variety मिलती है, चावल की वो variety मिलती है, जो की क्या करती है, कोई जाधा गर्मी हो गई या सूका पढ़ गया, तो उस area, उस condition में भी अच्छे से grow कर सकती है, ठीक है ना, तो इन के अंदर, इन first law के अंदर अपन प्राई variety के पारे मिन आपको बताया, black rice variety के बारे में बात करें, तो काले चावल ये होते हैं, इन के अंदर zinc, iron और जो दूसरे important nutrients हैं, वो सबसे जाधा पाए जाते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, इस प्रकार सा आपको ये black rice दिखाए पड़ता है, ये बिलकुल चावल ह इस black rice के अंदर manganese, phosphorus और magnesium जैसी चीज़े भी पाई जाती हैं, जो कि हमारी health को बहुत ज़्यदा promote करती हैं, muscles को, bones को, deep को, brain को support करने का काम करती हैं, तो इन चावल के ज़्यादा promote करने के उपर focus दिया जाता है इस festival के दोरान, ठीक है, ये हमने varieties के बारे में बात किया, हमारे पास में important facts हैं, जिसको लेकर directly UPS से सवाल पहले पूछ चुका है, और आने वाले समय में भी सवाल बन सकते हैं, तो rice क्या है, rice basically एक ऐसा food है, जो कि हमारे पूरे भारत में खाया जाता है, सभी लोग यहाँ पर चावल खाते होंगे, कभी ना कभी तो खाते ही होंगे, कॉमन सा food है, आप ऐसा गय सकते हो, basically यहाँ पर rice जो है एक खारिफ crop है, ठीक है, खारिफ crop के अंदर में आता है, और जब हम इसको लगा रहे होते हैं, तो कितना temperature चाहिए होता है, लगबग यहाँ पर 25 degree Celsius का temperature चाहिए होगा, थोड़ी से नमी चाहिए होती है, बारिश लग के किसान भाई हैं, लगबग तीन प्रकार की फसलों को उगाते हैं, और अमन और बोरो, उसके अलावा और जो चावल का cultivation है, जो सबसे ज़्यादा producer states है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा production किया जाता है, वो है West Bengal, उतरपरदेश और पंजाब, और उसके बाद तामिलाडू, हर प्रियाडा, आंदरपरदेश, तिलंगना, West Bengal, केरेला, ये कुछ राज्ये भी आपको देखने को बलेंगे, जहाँ पर सबसे ज़्यादा चावल का production किया जाता है, आज के समय पर चावल के मामले में भारत जो है, दूसरा सबसे बड़ा producer है चाइना के बाद में, तो question बन जाता है ऐसे, और ऐसा question पहले भी पूछा गया है, ठीक है, तो ध्यान रखना, चाइना सबसेदा चावल का उतपाधन करता है, उसके बाद दूसरे नंबर पर आने वाला देश है, वो है इंडिया, क्लियरों के information, चलो, next article पर आता है, नहों आता है यहाँ पर next important article, देखो, वर्ल्ड बैंक की एक report आईए, air pollution को लेकर, आप सोचे रहोंगे, बहुत असा article है, air pollution के बारें बात कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत important और interesting article है, और exam के लिए बहुत important, आप देखोगे, मैं directly वर्ल्ड बैंक की website पर गया था, और वर्ल्ड बैंक की website से ही मैंने इ खाला है, और इसकी सारी information आपके साथ में share करें, मतलब बिलकुल authentic information आपको मिलने वाली है, ठीक है, तो वर्ल बैंक ने यहाँ पर आप कह सकते हो, कि बोला है कि बिलकुल एक urgent action की जरूरत है, एक बहुत ज़दा जरूरित, जरूरी है कि हम एक action लें, और इस deadly air pollution को कम करें, और बोला ये गया कि जो ये air pollution है, ये कोई एक देश अपने आप कम नहीं कर पाएगा, अगर आप कहो कि इंडिया air pollution को कम कर सकता है, ऐसे कम हो ही नहीं सकेगा, इंडिया के आसपास के जो देश हमारे पलूसी देश हैं, उनको भी ये pollution कम करना होगा, तबी ये हमारे देश म अब इस रिपोर्ट के अदर क्या बोला गया? इन्होंने यहाँ पर बोला है कि 6 areas, 6 बड़े-बड़े areas इन्होंने identify करे हैं, कौन कौन से? अभी मैं कुछ जगा के नाम लेने वाला हूँ, उन जगा के नाम के उपर बस खली ध्यान से गौर्ष फरमाना, कि exactly यहाँ पर क्या के नाम में ले रहा हूँ, पंजाब जो कि पा बांगलादेश, देन ओडिशा 36 गड़, देन उसके बाद Eastern Gujarat, Western महराष्टरा, देन पाकिस्तान, अफगानिस्तान, फिर South Pakistan, Western अफगानिस्तान और साथी साथ में Eastern Iran, ठीक है, यह सारी countries के जो मैंने नाम लिये हैं, बोला यह गया है कि इन देशों के अंदर में, इवन बां अंगलादेश और यह रहा इंडिया, इन देशों के बारे में भी जिक्र किया गया, क्या बोला गया, कि देखो इंडिया के अंदर जो है ना, बहुत सरा pollution होता है, ठीक है, चलो, वायू प्रदूशर हो रहा है, अग क्या आप इमाजन करो, हम लोग अगर pollution के उपर control लगान नहीं सकता, क्योंकि air pollution को इधर पाकिस्तान को भी रोकना पड़ेगा, अफगानिस्तान को भी और इरान को भी, ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए, क्योंकि चलो मानलो भारत ने air pollution को control कर लिया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये air pollution हो रहा है, अफगानिस्तान में हो रहा है, और इरा से भी उदर जाता है, तो यहाँ पर यही बोला गया, तो यह जो पलूशन है, यह इस प्रकार से इन बॉर्डर के आसपास देखने को मलता है, इस पूरे एरिया को हम एरशेट बोलते हैं, यानि कि एक पूरा पर्टिकुलर रीजन जो की एक ही हवा को शेयर कर रहा है, ठीक है अब देखो बोला गया, कि जो सबसे अदा पलूशन हो रहा है, वो किस वज़ा से हो रहा है, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री की वज़ा से, पावर प्लांट्स की वज़ा से, गाली मोटर की वज़ा से, उसके बाद में घरों के अंदर गैस जलाई जारी, गैस की जगए ल अंदर हो रहा है, इन अलग-लग देशों के अंदर और इन देशों से जो बॉर्डर है ना, इसके आसपास में ट्रांसफर हो जाता है, बात क्लियर हुई, तो सरकार ने क्या करना पड़ेगा, सरकार ने काफी सरे स्टेप्स उठाएं इस पलूशन को कंट्रोल करने के लिए इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर बताए गई, ठीक है, अब एरशेट क्या होता है मैं आपको बता दिया, एक कॉमन जोग्रिफिक एरिया जैसे साउथ एशा है ना, ये पूरा का पूरा बेसिकली एक ही एरिया को शेर कर रहा है, यहाँ पर जो हवा है वो बिल्कुल स से उदर भाग रही है, तो सब को साथ में मिलकर काम करना पड़ेगा, एक देश को काम करने से या एक देश के पलूशन कम करने से कुछ नहीं होने वाला, बाकि इंडिया अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है, भारत ने अलग-लग प्रकार के कई सारे कदम उठाएं है एर फिर उसके बाद में हमने सफर पोर्टल को मनाया, सिस्टम ऑफ एर क्वालिटी एंड वैदर फोर्कास्टिंग रिसर्च, इसका काम क्या है, इस पोर्टल का काम है कि जो वैदर है, जो मौसम है, उसको यहाँ पर उसका अंदाज अलगाना उसकी फोर्कास्टिंग करना, फि उस हवा के अंदर अलग-अलग pollutants को मेजर किया जाता है, जैसे उस हवा के अंदर PM2.5 यानि जो छोटे-छोटे कंकड के टुकड़े हैं, बड़े कंकड के टुकड़े हैं, अमोनिया, लेड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड, सल्फर डायोक्साइड, ओज यह जो चीज़े हैं, इन harmful gases को मोनिटर किया जाता है, इस air quality index के अंदर में, ठीक है, यह बात में आपने ध्यान में रखनी है, फिर उसके बाद में हमने क्या किया, जो हमारे किसान भाई हैं, उनको subsidy दे रहे हैं, ताकि वो किसान भाई क्या कर सके, THS मशीन को खरी सके, टर् पराली का आदा कार्ट दिया जाता है, फिर आदी बच जाती है, जिसको यहाँ पर उसको जलाना पड़ता है, जलाने की वज़ा से काफिसरी problems निकल कर आती हैं, ठीक है ना, तो नईनी technologies को लगाने की बात चीत की गई है, जिससे की पराली कम इखटी हो, जिससे यहाँ पर और उससे pollution भी कम हो सके, तो यह कदम यहाँ पर इंडिया ने कुछ उठाए है, एर पोलुशन को कंट्रोल करने के लिए, क्लियर होगी बात, चलो, next article पर आते हैं, अगला article बहुत important होने वाला है, यह P.I.B. का है, ठीक है, तो P.I.B. से article को उठाया गया है, सरकारी website है, सरक और Leather Development Program क्या है, इसको आज हम यहाँ पर detail से cover करने वाले हैं, तो news में क्यों है, पहले हम इसको समझेंगे, तो हमारी जो सरकार है, केन सरकार, इन्होंने क्या बोला, यह जो scheme है, Indian Food Wear and Leather Development Program का, इस scheme को हम लोग 31 March 2026 तक चलाने वाले हैं, इस scheme को आगे तक चलाया जाएगा, यहाँ पर basically हम अपने Leather Sector के अंदर इसको और जदा बढ़ाने के उपर focus करता हैं, तो यह जो scheme है, IFLDP, Indian Food Wear Leather Development Program, ठीक है, Leather Sector को ही आगे और जदा विकास में लेकर आना, इसको और जदा विक्सित करने का, यहाँ पर यह हमारा target है, और उसके लिए एक scheme को हमने चलाया, य हमारी जो केन सरकार है, वही सारा पैसा खर्च करती है, और केन सरकार का मकसद यहाँ पर यह है, कि हम लोग क्या कर सकें, एक अच्छा infrastructure बना सकें अपने Leather के लिए, Leather Sector के लिए, यहाँ पर जो भी Leather से सम्मदित प्रॉब्लम से उनको ठीक कर सकें, इस पर्टिकुलर हमारी Department of Promotion of Industry and Internal Trade ने, जो कि Ministry of Commerce and Industry के अंदर में आता है, जिनकी वेब साइट से आर्टिकल में ने उठाया है, बात क्लिर होगी, अब ग्या है ना, इसी Leather Development Scheme के अंदर में कुछ और छोटी-छोटी Schemes आती हैं, उसके नाम यहाँ पर दिएगा हैं, इसको याद रखने के आविश रखता, इतनी है नहीं, ठीक है, अब मैं डारेक्ली आपको बताता हूँ, यह जो Scheme है, इसका Impact क्या पढ़ेगा, यह जो Program है, डारेक्ली किसको फाइदा पहुचाने वाला है, इस Program के माध्यम से लोगों के लिए रोजगार जनरेट होगा, इस Particular Leather Industry के अंदर में, Especially Women के उपर थोड़ा Focus दिया जाएगा, महिलाओ के लिए थोड़ा जादा रोजगार जनरेट किया जाएगा, लोग के अंदर जो Skill है, उसको Develop करने के उपर काम किया जाएगा, इस Scheme के तहत, ठीक है, इस Industry को जादा Environment Friendly बना जाएगा, यानि इस Industry से कोई Production ना हो, यह हम लोग थोड़ा Focus करेंगे, इसके मामले में हम लोग अपने Leather के Production Capability को और जादा बढ़ाने वाले हैं, हम लोग Focus करेंगे कि Male और Female दोनों को बराबरी यहाँ पर आपका सकतो Equality मिले इस Particular Industry में, कोई भेदभाव ना हो दोनों के बीच में, तो यह हमारे Targets है इस Particular Scheme के तहत, बात इसके में Information देता हूं, जो Leather Industry है इंडिया के अंदर में आप देखोगे, दुनिया भर में जितना भी Leather का Production होता है ना, उसका 13% Production के एवल भारत के अंदर ही किया जाता है, और हमारा सराना का Production आप देखोगे बहुत बड़ा है, यह जो Industry है, यह जानी जाती है अपने Export की व भरपूर मातरा में अविलेबल है, ठीक है, तो उसी काम लोग इस्तिमाल करके Leather को बनाते हैं, Leather Industry एक Employment Intensive Industry है, यहाँ पे धेर साई लोग को रोजगार मिलावाए, कितने लोग को लगबक 4 मिलियन से जादा, 40 लाग से जादा लोग काम कर रहे हैं इस पर्टिकुलर इंड और यह सबसे ऊपर है, इस Leather Products के अदर में, इस Industry में 30% तक जो विमेन हैं, वो आज के समय पर उनको रोजगार मिलावा है, वो काम कर रहे हैं, इंडिया के अंदर जो Leather Industry है, यह आप कहसे हो यहाँ पर, जो यंग पीपल है, वो लगातार काम कर रहे हैं, 55% ऐसे लोग है, ज यहने कि आपको पता होगा, इसी चम्ड़े से जूते चपल बनाए जाते हैं, कुछ Leather Garments बनाए जाते हैं, बेल्ट बगरा बनाए जाती हैं, पर्स बगरा बनाए जाता है, काफी कुछ इसे बनाए जाती हैं, तो इस मामले में, भारत जो है ना, दूसरा नंबर पर आने व तो इंडिया के अंदर में सबसे जादा जो Leather के सेंटर से वो कहां कहां पर हैं, वो आपको तामिल नाडू, आंदर परदेश, वेस्ट बेंगल, उतर परदेश, महराष्टरा, पंजाब, हर्याणा और डेली में देखने को मिलेंगे, सबसे बड़े मार्केट यानि दुनि तो सबसे जादा समान अमेरिका हम लोगों से परचेस करता है, हमारे देश का जितना भी एक्सपोर्ट है, लेदर का उसका 25% एक्सपोर्ट हम केवल और केवल अमेरिका को ही करते हैं, बात क्लियर हो गई, तो इस पर्टिकुलर इंडिस्ट्री के बारे में ध्यान रखना आ प्रधान मंतरी विरासत का समवर्धन स्कीम, तो यह स्कीम क्या है, एक नई स्कीम है, न्यूज में है, आपको पता होनी चाहिए इसके बारे में, तो न्यूज क्या है, कि देखो इस स्कीम का नाम ना पहले कुछ और हुआ करता है, क्या नाम था, प्रधान मंतरी कौशल को क नाम कारे करम, ये नाम हुआ करते था, लेकिन अब इसका नाम change कर दिया ये, इसका नाम change कर के PM विकास कर दिया ये, प्रधान मंत्री विरासत का समवर्धन system नाम पर इसको दे दिया गया है, तो नाम इसका बदल दिया इस Health तो इस scheme के बार में सारी जानकारी लेनी हैं आपको, सबसे पहली चीज यह जो scheme है, यह एक central sector scheme है, जो हमारी केन सरकार है, वही सारा पैसा यहाँ पर खर्च करती है, इस scheme का मकसद क्या है, इसका मकसद है focus करना, खासकर जो women's है, जो minority, artisan community की women's है, यानि कि जो अलग कलाकारी कर प्रोवाइड करवाना, इनको training प्रोवाइड करवाना, ताकि यह और जदा भेतर आगे काम कर सकें, ठीक है न, और जदा भेतर कामाई कर सकें, तो उसके लिए यहाँ पर इस particular scheme को चलाया गया है, देखो यहाँ पर यह जो scheme है, यह कहीना कि एक integrated scheme है, integrated मतलब इसके अंदर अ और जदा अच्छा किया जाता है, और इसकी चक्कर में उससे यहाँ पर जब उनको चीज़ों सीखने को मिलती है, तो उससे वो धेर सारा पैसा कमा भी बात है, तो सीखो और कमाऊ, उस scheme BC के अंदर में आती है, फिर उसका उस्ताद, उस्ताद मतलब upgrading the skills and training in traditional arts and crafts of development, इसका मक कर्मोट किया जाए, उसको protection provide करवाय जाए, उसके लिए यहाँ पर इस particular scheme है, फिर हमारी धरोहर, हमारी धरोहर को लेकर आया गया है, ताकि हमारा जो यह पुराने जमाने की, जो यह minority communities यह कलाकारी करती है, इसको यहाँ पर protection provide करवाय जाए, फिर नई रौश्णी scheme, नई skills provide करवाने का काम करती है, इस scheme, और वही चीज़ यहाँ पर live mint के अंदर भी बोली गई है, कि जो नई रौश्णी scheme है, इसने काफी सारी महिलाओ को support किया है, लगबाग 40,000 women के आसपास लोगों को train किया है, इस नई रौश्णी scheme के तहत, उनको training देने के बाद में, उनको अ पांचो scheme है, यह पांचो scheme है, यहाँ पर हमारे PM विकास के अंदर में आती है, ध्यान में रखना है, इसके बारे में जर्चा की गई है, तो इस scheme को हमारे cabinet ने अप्रूव कर दिया है, ठीक है PM विकास scheme के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसके कुछ important components है, इसका मकसद है कि ज लोग के skills मिलेगी, काम लेंगे, तो इससे यहाँ पर क्या होगा, इनके लिए जीवन काटने के लिए एक source बन जाएगा, एक livelihood यहाँ पर इनको मिल जाएगा, ठीक है, साधी साथ में women की leadership को यहाँ पर promote किया जाएगा, education देने का काम किया जाएगा, तो यह सारा काम यहाँ इस particular scheme के दहत करने वाले है, साधी साथ में काफी सारे लोगों की जो इससे income है उबढ़ने लगेगी, या फिर लोगों को यहाँ पर कुछ उधारी का support भी मिला जाएगा, मतलब कुछ लोगों को उधार के मामले में जो support है, वो भी यहाँ पर इस particular scheme है वो दिया करेगी, ठी एक important article था हमारा, यह भी हम लोगों ने cover कर लिया, next article पर आता है, अगला article आप देखोगे, यह basically यहाँ पर अलगलग newspaper के अंदर already publish हो चुका है, हमने अभी तक cover नहीं किया है, तो उसको हम लोग cover करेंगे, तो article क्या है, यहाँ पर बात की जा रही है, केरेला के बारे में, त आगे भी बन सकते हैं, चलो फिर स्राट करते हैं, अब यार, हो क्या रहा है ना, बीज बीज मेरी सांस फूल ले, मैं दूसरा काम भी कर रहा हूं, तो वीडियो को मैं पॉस करकर के बार बार चले जाता हूं, वो काम करने के लिए, अब मैं दौड के आ रहा हूं, तो बार यह वाला आर्टिकल देखते हैं, इस आर्टिकल को मैंने बताया कि अलग लग न्यूस्पेपर ने जो है ना, अलड़ी कवर कर रहा है, हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं, केरेला के अंदर में लगबग पांच प्रोड़क्ट्स ऐसे हैं, जिनको अभी जी आई टेग दिया गया है, और वो पांच अग्रिकल्चरल प्रोड़क्ट्स हैं, वो अग्रिकल्चरल प्रोड़क्ट्स कौन कौन से हैं, उनके नाम आपने ध्यान में रखने हैं, उन पांचो समान के नाम मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीके, एक नाम क्या है ओनातु कारा एलू फिर एक है कोदंग गालूर पोतु वेलारी देन अतपड़ी ओतु कॉंबु अवरा देन उसके बाद में अतपड़ी थुवरा देन उसके बाद में कंथलूर वतवड़ा वेलू थिली यह बेसिकली के परस्पेक्टिव से नाम बताए गए हैं अभी मैं आपको बताऊँगा सरल्द भाषा में कैसे आपर नाम ध्यान रखना है तो वैसे यह पर यह जो पांच एग्रिकल्चुलर प्रोड़क्ट्स हैं इनको जिया टैग दिया गया है ठीक है इसके अलावा रिसेंटली जो गमोसा है गमोसा बेसिकली एक कपड़ा है अ तो इतने सारे समानों को रिसेंटली जिया टैग मिला है आपको पढ़ना है खास कर के इन पांचो जिया टैग्स के बारें बताता हूं मैं जो यह अतपड़ी अतु कॉमबो अवरा है यह बेसिकली एक बीन है बीन आपने खाय भी होगी तो इस प्रकार से यह बीन नजर आत तो उसको हम लोग GI Tech प्रोवाइड करवाता है, तो यह जो बीन्स हैं, इसको GI Tech इसलिए दिया जाए, क्योंकि इसके अंदर एंथोसियानिन कॉंटेंट पाया जाता है, एंथोसियानिन कॉंटेंट, अब यह एंथोसियानिन करता क्या है, मैं आपको बता दूँ, यह बहुत के अंदर में, यानी किसी को दिल से सम्भंद, दिल वाली बिमार्यान उनके लिए बहुत मददागार साथित होता है, उसके बाद में किसको Diabetes है, तो उसमें भी बहुत कारिगरी साथित होती है, यह वाली बीन, यह बीन खाई जा सकती है, उसके बाद में सब्सें इंपोरे तो आप देखोगे ये लाल चना को भी GI tag मिला क्यों? क्योंकि हाँ पर ही जो seeds है इसकी जो बीज है वो बहुत important है थोड़े से बड़े size के बीज होता है और इनका weight वगरा थोड़ा सा जाधा होता है ठीक है तीसरी चीज क्या है? ओना तू करा health benefits है इसके अंदर antioxidant content बहुत ज़्यादा पाये जाता है जिससे क्या होगा? कि जो free radicals होता है जो कि आपके body की जो कोशिका है उसको damage करता है तो उन free radicals से लड़ने मदद करता ये तेल तो ये जो तेल है इसका बहुत वड़ा value थी यानि एक प्रकार की garlic है एक प्रकार की अधरक यहाँ पर देखने को मिलेगी आप जब दूसरी garlic से दूसरी अधरकों से इसको compare करोगे ना तो इस वाली अधरक में sulfide, flavinoid, protein ये बहुत चीज़े पाय जाती है उसके आद में essential oils भी इस product के अंदर बहुत ज़दा पाय जाता है इसके अंदर ऐसी property है कि इन्फेक्शन से लड़ सकता है जो sugar हो गया, cancer हो गया इन विमारियों से भी हाँ पर लड़ने में काफी अतत्त मदगार साबित हो थी ये वाली अधरक जिसके बारे मैंने आपको बताया, ठीक है अब sorry, मैं अधरक बोला हूँ न garlic lesson होता है मैं अधरक बोला हूँ, sorry, sorry, sorry ठीक है, अधरक ginger होता है, garlic lesson होता है मैं lesson की बात कर रहे हैं, ठीक है ये lesson की बात कर रहे है, पेरे चौदी चीज़ क्या है चौरती चीज़ है कोदांगुलूर, पोतु वेलरी, ठीक है न, इसको हम लोग स्नैप मेलन के नाम से जानते हैं, स्नैप मेलन अब यह कैसा देखा ही पड़ता है, आप यहाँ पर देख पाओगे, यह रहा स्नैप मेलन है, अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, तो यह जो स् आप अरभी के समय पर GI Tech दिया गया, बाकी इस बार कौनकों से प्रोडेक्स को GI Tech मिला है, यह पूरा चार्ट में आप लगा दिया है, PDF को डाउलोड कर लेना, इसमें से यहाँ पर यह डाउलोड आपको करते वे सारी चीज़ा मिल जाएंगी, तो GI Tech क्या होता आपको पता च एक्सपोर्ड भी बहुत जादा हुआ करेगा, तो इस एरिया का जो इंकम वगर आए वही बढ़ती होई नजर आने वाली है, ठीक है, तो ऐसे सवाल डारेक्ली बन जाते हैं, कैसे सवाल कि इन इन समान को GI Tech मिला, देखोगे 2015 में एक सर्प्राइज वाला क्वेशन था, वि इसका option है C, 1 and 3, ठीक है, ये सारीज हो गई और तिरुपति लेट डू, इनको GI Tech मिला था, ठीक है न, GI Tech एक साइन है, जिसको हम लोग प्रोडेट्स को देता है, उसकी क्वालिटी को देखते वे, उसकी reputation और जदा बढ़ जाते हैं, यह मैं आपको बताया था, डारजलिंग टी, डारजलिंग टी, पहला ऐसा समान है, जिसको GI Tech मिला था, इंडिया के अंदर में, ठीक है न, यह आपको ध्यान में रखना है, तो GI Tech जिसको भी समान को मिलता है, उसका नाम ध्यान अकना, वो कहां से है, उसका जगा ध्यान अकना, क्योंकि ऐसे सवाल डारेक्ली exam में प अभ्यास होता है, एक exercise होती है, जिसको हम लोग काजिंद बोल किते हैं, तो अब की बार छटा edition हुआ है काजिंद 2022 का, यह जो छटा edition है, कहां पर कंडट किया गया, मेगालिया के अंदर जो उम्रोई है यहां पर यह अभ्यास हुआ है, किस-किस के बीच में, कजखस्तान औ अभ्यास होता है, इसको काजिंद बोलता है, इस अभ्यास के दोरान जो दोनों कंट्रीज की मिलिटरी हैं, वो आपस में मिलकर अभ्यास करती है, एक दूसरे को अपनी जो special चीज़ें वो सिखाती है, इससे relation और मजबूत होता है, खासकर जो defense cooperation है, वो और जदा मजबूत ह तो तेवे नजर आता है, कजखस्तान की बात करें, तो कजखस्तान यहाँ पर एक centralization country है, तो रश्या के पास में कजखस्तान देखने को मिलेगा, उपर रश्या है, नीचे उसबैकिस्तान है, किर्गिस्तान है, चाइना है, है ना, नीचे जाओगे तो आपको इंडिया दे तो इंडिया के लिए तोड़ा सा important हो जाता है, बाकि कुछ बहुत सारी important groups होता है, जैसे confidence building measures in Asia हो गया, शांगई cooperation organization, United Nation organization हो गया, ये कुछ important bodies है, इन bodies के अंदर भी इंडिया और Kazakhstan साथ में बिलकर cooperate करते हैं, और Kazakhstan का support इंडिया के लिए होता है, इंडिया का support Kazakhstan के प्रती होता है इन सारी की सारी bodies के अंदर में, बात क्लियर हो गई, तो ये था हमारा पूरगबुरा Indian Express का analysis, ठीक है, जिसमें हमने editorial और important articles को cover किया, अब हम बात करेंगे prelims rapid fire series के बारे में, तो prelims के लिए कुछ important questions है, फटा-फट हम इसको cover करने वाले हैं, सबसे पहला question, with reference to Indian Historical Record Committee, consider the following statements, जो Indian Historical Record Committee है न, इसके reference में दो statement दिये गए हैं, पहला, इस committee को head क्या जाता है, Ministry of Culture के थूँ, दूसरा, जो National Archive of India है, New Delhi के अंदर, ये basically headquarter है इस committee का, बताओ कौन सा statement सही है, option A 1 only, option B 2 only, options C दोनों सही हैं, या फिर option D, दोनों के दोनों गलत हैं, तो इसका सही answer है, option number C, दोनों के दोनों आपको सही उत्तर देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी ये committee news में है, तो ये committee क्या है, आओ इसके बारे में थोड़ी सी information को लेते हैं, news में इसलिए है, क्योंकि अभी क्या हुआ, ये आप picture भी देख पार होंगे, ये latest picture है, PIB की website से picture को उठाया जा है, तो हुआ क्या, 63rd session, इस historical record committee का जो 73rd session है, वो अभी organize किया गया, 18 से 19 दिसंबर के बीच में उत्तर प्रदेश राज्ये के अंदर में, इस वज़ा से यहाँ पर ये committee news में है, committee क्या है, ये basically यहाँ पर ये ऐसा मंच देखने को मिलता है, जहाँ पर काफी सारे लोग आपक आसिक records है, उसको कैसे manage करना है, एस particular मामले के regarding, ये body advice देती है हमारी सरकार को, इसका जो secretary desk का जो headquarter है, वो National Archives of India में ही है, National Archives of India जो की New Delhi के अंदर देखने को मिलती है, ये basically हमारी historical record committee का ही headquarter है, ठीक है, तो IHRC को head कौन करता है, इस committee को head क्या जाता है हमारे culture minister के थूँ, इसक अंदर total 134 members होता है, जो की अलग-लग सरकारी agency से आता है, सरकार के थूँ nominate करे वे members होता है, कुछ representative होता है, हमारी state के और unit territory के, university के, और कुछ institutions होता है, उनके भी यहाँ पे लोग देखने को मिलता है, तो IHRC के इसका अलड़ी 62 sessions हो चुके हैं, जो 63 session है, वो अभी यहाँ पर हमने देखा 18 से 19 December के बीच में 63 session भी रखा गया था, जहां पर काफी कुछ discussion किया गया, इस committee के अंदर आप देखोगे, दो अलग-लग bodies आती है, editorial committee और standing committee, इस committee के अंदर भी तो छोटी-छोटी committee यहाँ नजर आती हैं, आप इनके बारे में ध्यान में रख सकते हो, वैसे इसके अंदर कितने members है, वो बस खाली इतना ध्यान रखना, यह आपसे examination में पूछा जा सकता है, अगला question, अगला question बात करता है North Eastern Council के बारे में, यह recently body news में भी थी, तो North Eastern Council के reference में, आपको यहाँ पर दो statement से दिये गए हैं, बताना यह है कि कौन सा statement सही है, पहला statement बोलता है कि North Eastern Council जो है न, यह कहिना कहीं हमारे administrative purview है, Ministry of Home Affairs का, मतला Ministry of Home Affairs के administration के under में यह body आती है, दूसरा यहाँ पर बोलता है कि इसके अंदर governor और chief minister देखने को मिलते हैं, इस state के, और तीन members होते हैं जो कि president जो है वो nominate करता है, तो North Eastern Council के regarding, बताओ इन दोनों statement में से कौन सा statement सही है, option A, one only, option B, two only, option B, C, दोनों सही हैं या फिर option D, दोनों के दोनों गलत हैं, तो आओ इसके answer को देखते हैं, इसका answer है, केवल और केवल option number two, ठीक है, तो इसके अंदर governor होते हैं, chief minister होते हैं, इन states के, साधी साथ में तीन members होते हैं, जो कि president जो है वो nominate करते हैं, चोलो मैं आग north eastern council, जो है किसके administration के अंदर में आता है, तो हमारी ministry of development of north eastern region है, इसके अंदर में आता है, तो यहाँ पर question में पूछा गया था, ministry of home affair के अंदर में, इस वज़ा से statement वन गलत हो जाता है, यह ministry of home affair के administration के अंदर में नहीं आता है, यह ministry of development of north eastern region के अंदर में आता है, दूसरा, जो North Eastern Council है ये कोई संबेधानिक बॉड़ी नहीं है ये एक statuary बॉड़ी है यानि कि इसको एक act के मादम से बनाया गया है जो North Eastern Council Act in 1971 वाला इस act के मादम से बॉड़ी को बनाया गया बाद में amendment भी किया गया इसके अंदर साल 2002 में फिर एक और important चीज ये जो बॉड़ी है एक नोडल एजनसी है नोडल एजनसी एक important एजनसी है हमारी economic और social development के लिए खासकर North Eastern रिजन आपको बताओगा North Eastern रिजन के अंदर आप ऐसे ध्यान रख सकते हो तो ये total 8 राज्या है जो कि basically North Eastern रिजन के अंदर में आता है तो इस particular body का North Eastern Council का मकसद है इन सभी राज्ये के अंदर development करना, economic development करना, social development करना इस council के अंदर में हमारे governor होता है और इन राज्यों के chief ministers होता है साथी साथ में तीन लोग होता है जो कि president nominate करता है तो North Eastern Council के regarding ये हमारे दोनों के दोनों statement बिलकुल सही हो जाते है बात clear होगी, चलो, तीसरे prelims वाले question के दरफ आता है, अगला question बात करता है, with reference to the SWAT, SWAT recently news में था, SWAT का मतलब है surface water and ocean topography, तो SWAT के reference में आपको दो statement से दिये गए है, पहला बोलता है कि इस SWAT को, ये mission को launch किया या है, इस रोके थुरू, दूसरा यहाँ पर बोलता है, कि ये हमारी मदद करेगा, जो water bodies होती है, इसको survey करने में, यानि इस mission का मकसद है, जो धर्ती पर जितनी भी water bodies है, गलत है, ऐसा क्यों, ऐसा इस लिए, क्योंकि इस SWAT mission को, इजरो ने launch नहीं किया है, इसको launch किया है, नासा ने, ठीक है न, इसकी full form है, surface water and ocean topography, और इसके नाम से ही हाँ पर पता चलता है, कि बिल्कुल, जो भी हमारी प्रित्वी के उपर में, water bodies है, समुद्र है, जीले है, न lakes की, ठीक है, इनकी study करके हमें एक data provide करवाएगा, तो इस satellite का नाम दिया गया SWAT, ठीक है, तो ये किया करेगे, एक advanced radar satellite है, जो कि हमें अपने प्रत्वी का, लगबख 70% का area का data provide करवाएगा, ocean, lake, reservoir, rivers, इनकी detailing provide करवाएगा, कितने बड़े area हमें है, सारी की सारी information, इन नदिय जील, समुदर के regarding हमें मिलेगा, ठीक है, इस SWAT को बनाया गया है, NASA के थुरू, NASA ने अकेले नहीं बनाया है, NASA ने हाँ पर support लिया, Center National De-Istitute Specialist का, साथी साथ में जो Canadian Space Agency है, इसका support था, और UK की जो Space Agency है, उसका support था, इन सब के साथ में cooperate करने के बाद में, इन सब ने jointly यहाँ पर इस particular mission को develop किया है, तो SWAT क्या है, किसने develop किया, किसका mission है, ध्यान अकना important है, examination के अंदर सवाल बन सकता है, तो discussion थोड़ा सा lengthy था, लेकिन पूरा worth था, आपको मज़ा आ चुका होगा, बहुत कुछ आपने जाना होगा, तो दोनों वीडियोज फॉलो कर रहे हो, दिल लग वीडियोज देखने के बाद में, रात में सोने से पहले एक बार revision, फिर उसके बाद सब्ता के अंदर एक बार revision, फिर मन्त में एक बार revision, काम खतम, आपका majority of portion जो है, वो syllabus का यहीं से मैं cover कर देता हूँ, इन दोनों वीडियोज के अंदर में, चलो, इसी के साथ मैं करते हैं वीडियो का अंत मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, आज के लिए बाई-बाई, have a nice day, thank you and जैहिंद